दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 5paisa trading app के बारे में कि आप 5paisa trading app से share market में अपना पैसा कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिसमें दोस्तों आपको म्यूचुअल फंड के अलावा share market में भी अपना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, इस एप्लीकेशन की खास बात यह है कि इसमें सबसे कम ब्रोकरेज चार्जेस आपको देने पड़ते हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि 5paisa trading app में आप ऑनलाइन अकाउंट कैसे ओपन करवा सकते हैं, जिसके लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देने होंगे और आप इसको कैसे आप इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं, सारा कुछ आज की इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपको अपना फ़ोटो रहेगा पासपोर्ट साइज का, उसके बाद सिग्नेचर का फ़ोटो रहेगा, आपके आधार कार्ड का फ़ोटो रहेगा। आधार कार्ड आपके मोबाइल नंबर से लिंक होना ज़रूरी है, मोबाइल नंबर एक्टिव होना ज़रूरी है। अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं रहेगा तो आपको ऑफलाइन प्रोसेस करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए और आपके पास बैंक डिटेल होनी चाहिए। इतना आपके पास रहेगा तभी आप ऑनलाइन प्रोसेस कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन कैसे कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। 5paisa trading app को डाउनलोड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगी, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप अपने प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ से 5paisa stock share market application को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इसे आपको ओपन करना है। ओपन करने पर कुछ इस तरह का स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर जीरो ब्रोकरेज चार्जेस रहेंगे, जो बताया जाएगा अफोर्डेबल प्लान आपको मिल जाएगा, वन ऐप और मल्टीपल यहाँ पर प्रोडक्ट मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों नया अकाउंट ओपन करने के लिए गेट स्टार्टेड पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पर आपको प्रोमो कोड डालना है। प्रोमो कोड भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उस प्रोमो कोड को आप यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ पर आपको रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। रजिस्टर में क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर ऑटो वेरीफाई होगा, ओटीपी वेरीफाई होगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर 8 अंक का पासवर्ड चूज कर लेना है। पासवर्ड चूज करके आपको प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप कस्टमर सपोर्ट के लिए ओके गॉट it कर लेंगे। यहाँ पर परमिशन आप अलाउ कर लेंगे और यहाँ पर परमिशन को अलाउ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंग्रेचुलेशन बोला जाएगा और यहाँ पर आपको क्लाइंट कोड दे दिया जाएगा। क्लाइंट कोड को यहाँ पर टैप टू कॉपी पर क्लिक करके अपना कंटिन्यू कर लेंगे। ओपन यहाँ पर continue with account opening पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और ईमेल आईडी अपना वेरीफाई करना है। जैसे आप वेरीफाई पर क्लिक करते हैं तो आपके ईमेल आईडी पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। चलिए देख लेते हैं ईमेल आईडी पर ओटीपी आया है या फिर नहीं आया है। तो यहाँ पर दोस्तों चेक करते हैं ईमेल आईडी पर ओटीपी आया है या नहीं आया है।
आपके ईमेल आईडी पर जो ओटीपी आया होगा ओटीपी डाल के यहाँ पर आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट स्क्रीन आ जाएगा पैन डिटेल का। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है। पैन कार्ड नंबर डालेंगे। पैन कार्ड नंबर डालने के बाद आपका नाम ये मैच कर लेगा आपके पैन कार्ड से। उसके बाद यहाँ से आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर अपनी डालनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी अगेन वेरीफाई करना है। वेरीफाई पर क्लिक करेंगे, आपके ईमेल आईडी पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है। जैसे ही आप ओटीपी डाल देते हैं तो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी बैंक डिटेल डालनी है। बैंक डिटेल यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डालेंगे और आईएफएससी कोड डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑटोमेटिकली आप नेक्स्ट हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ से आपको कुछ पर्सनल डिटेल फिल करनी है, जैसे आप जेंडर चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आप अपना मटेरियल स्टेटस चूज कर लेंगे। आप अपने फादर्स का नाम डालेंगे और अपने मदर्स का नाम डालेंगे। उसके बाद प्रोसीड कर देंगे। प्रोसीड करने के बाद अगेन आपको पर्सनल डिटेल डालना है। जैसे यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन अपना चूज कर लेना है कि आपका एजुकेशन क्या है। उसके बाद ऑक्यूपेशन आपको चूज कर लेना है कि आप क्या करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको सैलरी चूज कर लेनी है कि आपको सैलरी मिलती है, बिजनेस इनकम है या फिर आपका इनकम कहाँ से है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको प्रोसीड का बटन मिलेगा, प्रोसीड पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपना एड्रेस डालना है। सबसे पहले आप यहाँ पर अपना पिन कोड डालेंगे। उसके बाद यहाँ से आप अपना एरिया चूज कर लेंगे कि आपका एरिया कौन सा है। उसके बाद यहाँ से आपका एरिया आ जाएगा। यहाँ से आप अपना हाउस नंबर, बिल्डिंग नंबर, यहाँ से स्ट्रीट कॉलोनी डाल देंगे। उसके बाद यहाँ से आप अपना प्रोसीड कर लेंगे। उसके बाद कुछ इस तरह का स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर अपना प्लान चूज कर लेंगे कि आप कौन सा प्लान लेना चाहते हैं। दोस्तों यहाँ पर ऑप्टिमम प्लान है जो यहाँ पर आपको फ्री में मिलता है। उसके बाद प्लेटिनम प्लान है जो चार सौ रुपये मंथ आपका लगेगा। टाइटेनियम आठ सौ रुपये पर मंथ आपका लगेगा। उसके बाद फुल सर्विस demat account पर आपको मिल जाएगी। यहाँ पर बेसिक सर्विस demat account जो भी आप चूज करना चाहते हैं तो आप चूज कर लेंगे। यहाँ से आप आपका ऑप्टिमम पहले से चूज रहेगा। अगर फ्री वाला लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप ऑप्टिमम में रहने देंगे। उसके बाद यहाँ से आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड पर क्लिक करते ही अब यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट अपलोड में दोस्तों जैसे मैंने पहले बताया था, पैन कार्ड, सिग्नेचर, फोटो और यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड अपलोड करना पड़ेगा। आधार कार्ड का फ्रंट बैक साइज दोनों साइज का फोटो यहाँ पर अपलोड करेंगे। यहाँ पर पैन कार्ड के लिए आप यहाँ पर पैन कार्ड अपलोड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अलाउ नाउ पर क्लिक कर देना है। परमिशन मांगेगा, आप अलाउ कर लेंगे और अपने गैलरी पर पहुंच जाएंगे। अपने गैलरी में जहां भी आप अपना पैन कार्ड रखे रहेंगे उसको आपको अपलोड कर लेना है। इसी तरह आपको सिग्नेचर, फोटो और आधार कार्ड भी अपलोड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेल्फ वेरिफिकेशन करना है। सेल्फ वेरिफिकेशन का तीन स्टेप है। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना फेस ओपन करना है। फेस के सामने आप कैमरा ओपन करना है। उसके बाद आपको पैन कार्ड दिखाना है कैमरा के सामने। उसके बाद यहाँ पर आईपीवी कर लेना है। तो जिसके लिए दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट आईपीवी पर क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे तो आपके सामने यहाँ पर परमिशन मांगेगा, परमिशन ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको पाँच सेकंड का अपना वीडियो रिकॉर्ड करना है। वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड करते ही आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना ई साइन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको डिजिटली साइन करना है, जिसके लिए आप यहाँ ई साइन पर क्लिक करेंगे। ई साइन पर क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा।
यहाँ पर आपका नाम दिया रहेगा, जो आपके आधार कार्ड में आपका नाम है, और यहाँ पर आपका 5paisa पर आपको ई साइन सबमिट करना है, जिसके लिए यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट करते ही प्रोसेस होने लगेगी, आपको वेट करना है, बैक बटन या फिर रिफ्रेश नहीं करना है। ये आपको एनएसडीएल की वेबसाइट पर रिडायरेक्ट कर देगा। यहाँ पर आपको टर्म को एक्सेप्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल के सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर रहेगा, जो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर आपको वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर ये साइन आपका कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर कंग्रेचुलेसन बोला जा रहा है, आपका अकाउंट ओपन हो चुका है। जस्ट फ्यू आवर में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। जब आप एप्लीकेशन में आ जाएंगे, यहाँ पर भी आपको कंग्रेचुलेसन लिखा रहेगा, your account activation has been initiated. अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर आप कौन-कौन से प्रोडक्ट पर यहाँ पर आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर स्टॉक पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड में, इंश्योरेंस में और गोल्ड में। इन चारों चीज़ों में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। जिसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री लाइन मिल जाएगा, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको म्यूचुअल फंड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा म्यूचुअल फंड का। यहाँ पर गोल्ड पर क्लिक करेंगे तो गोल्ड का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप ट्रेड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ट्रेड करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको वॉच लिस्ट मिल जाएगा, वॉच लिस्ट पर आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको निफ्टी फिफ्टी पूरा शो हो जाएगा। तो निफ्टी फिफ्टी में दोस्तों जितने यहाँ पर आपको मिल जाएंगे trading करने के लिए, यहाँ पर दोस्तों टाटा मोटर्स मिल जाता है, टाटा स्टील, टीसीएस जितने भी रहेंगे यहाँ पर आपको शेयर मिल जाएंगे। जिस शेयर को आपको खरीदना है या फिर बेचना है तो उस शेयर पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे एशियन पेंट को अगर आपको खरीदना है या बाय करना है तो उस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बाई सेल का ऑप्शन आ जाएगा। ग्रीन कलर आपका बाई है, अगर आपको बाय करना है तो आप ग्रीन पर क्लिक कर देंगे। सेल करना है तो रेड कलर आप सेल पर क्लिक कर देंगे। बाय करना है दोस्तों तो जैसे मैं बाय पर क्लिक कर देता हूं तो अभी दोस्तों हमारा ओपन है नहीं है अकाउंट, इसलिए अभी यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर आप बाय करने के लिए आप अपना demat account पर आपको बैलेंस रखना होगा। बैलेंस के लिए आप अपने इंटरनेट बैंकिंग से आप अपने demat account पर बैलेंस रख सकते हैं और आप यहाँ पर आप जो भी ट्रेड को बाय करना चाहते हैं तो बाय कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप सेंसेक्स में यहाँ पर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर सेंसेक्स पर भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो सेंसेक्स का यहाँ पर रेट आप देख सकते हैं, जो इस तरह का आपको रेट यहाँ पर मिल जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों आप निफ्टी फिफ्टी पर भी आप शेयर खरीद सेल कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों कोई ऐसी कंपनी है जो यहाँ पर आपको निफ्टी फिफ्टी में शो नहीं हो रही है तो यहाँ पर आप सर्च पर क्लिक करेंगे। वहाँ पर सर्च में जैसे मैं यहाँ पर एनटीपीसी सर्च कर देता हूँ और एनटीपीसी को सर्च कर देता हूँ तो यहाँ पर हमारे सामने एनटीपीसी आ जाता है। तो इस पर दोस्तों अगर आपको इसको अपने वॉच लिस्ट में ऐड करना है तो इसके लिए आपको इसी एनटीपीसी में आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको वॉच लिस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर आप अपनी वॉच लिस्ट पर ऐड कर सकते हैं। जैसे वहाँ पर आपको watch list two, watch list three जिसमें आप ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे वॉच लिस्ट टू में यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ तो यहाँ पर वॉच लिस्ट टू पर क्लिक करके डन कर देंगे। अब यहाँ पर दोस्तों हम आ जाते हैं, यहाँ पर चेक करते हैं कि हमारे वॉच लिस्ट में आ गया है या नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं हमारे वॉच लिस्ट में यहाँ पर ये हमारे एनटीपीसी शो हो गया है। उसके अलावा दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि जो आपने शेयर खरीदा है अगर उसका रेट डाउन हो गया तो आपको क्या करना चाहिए। रेट हाई हो गया तो दोस्तों आप उसको सेल कर सकते हैं, तो हमेशा प्रॉफिट में रहेंगे। लेकिन अगर रेट डाउन हो गया तो आप क्या करेंगे, उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको ट्रेड में आ जाना है अगेन, और यहाँ पर आपको प्राइस अलर्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। प्लस का साइन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देंगे। तो प्लस के साइन पर जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पर बाई BSE कैश, यहाँ पर दोस्तों आप अपने सेल को बाय कर सकते हैं जिस रेट में चाहें उस रेट में। तो यहाँ पर आपको पर डे वहाँ पर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा सेल करने का। तो यहाँ पर दोस्तों जिस रेट में आप सेल करना चाहते हैं उसको आप चूज कर लेंगे। जैसे यहाँ पर हाई लो, आपको प्रीवियस क्लोज, यहाँ पर जिस रेट में आपको क्लोज करना चाहते हैं तो इस पर आप अलर्ट कर देंगे तो वहाँ पर आपका वो शेयर बिक जाएगा। यहाँ पर आपको मार्केट डेप्थ मिल जाएगी, यहाँ पर आपको चार्ट मिल जाएगा, यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि यहाँ पर क्या रेट चल रहा है, ओपन किस रेट में हुआ था, हाई किस रेट तक गया है, लो किस रेट तक गया है और प्रीवियस में क्लोज कितना हुआ है, ये आप देख सकते हैं सब कुछ। तो इस तरीके से दोस्तों आप 5paisa trading app में अपना शेयर लगा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।